है आपका हिंदी मिडियम के नमबर वन चैनल स्वर्म क्लासस में जैसा कि आप जानते हैं मेरा नाम सुनिल चौधरी है और हम लोग चैप्टर टू पढ़ रहे थे और चैप्टर टू में कहा तक आगए लेक्चर फाइब तक जैसा कि बहुत सारे बच्चे संजना सुर्जीत और अतुल अमेद कुश्वा सरकार निकितार निशीमल बहुत सारे से बच्चे हैं जिनका रिस्पॉंस बहुत अच्छा रहे मुझ तूरन comment box में comment क्या करिए हम आपके comment का जरू reply करेंगे ठीक है और कोसिस करेंगे reply की जो timing है वो रात में 8-10 की बीच में हो तो जादा अच्छा है क्योंकि classes भी आप क्योसिस में हो चलती है तो बिटा आप लोग बिलकुल मत घड़ाइए आप बिलकुल सही जगा आए हैं य प्रेट्चर 4 में हम लोगों ने डिसकस किया वास्पदाप का अवनमन जिसका एक फॉर्मूला बनाया था कि वास्पदाप का अवनमन बराबर P0-PS अब इस अवनमन को आपेच्छिक अवनमन से भी डिनोट किया डेल्टा पी क्वर्टू P0-PS मुझे नहीं लगता कि मुझे अपने बच्चों को कोई भी बास समझाने की जुरूत है क्योंकि मेरे बच्चे बहुत जादा स्मार्ट है ठीक है और आप लोगों से जो कहें थे बिटा एक चार्ट पेपर पर सभी फॉर्म में लिख लीजे तो प्लीज बिटा आप मेरा वो काम करिए उस पर आप करेंग अडुभार की गड़ना तो हम लोगों ने अडुभार निकाला था कि डबलू ए बराबर पी नॉट में बाई डेल्टा पी डबलू बी बाई एम बी ये क्या था कि एक विले का भार था एक विलायक का भार था इसी के बेस पे हमने होमग दिया था और हमारे बहुत सारे पेदी हां सर एंसर आ गया लेकिन ऐसा नहीं चलेगा ठीक है हमें आंसर सेंटू सेंट चाहिए अब कुछ बच्चों का ये भी था किसरा में आया ही नहीं तो उन बच्चों के लिए हम एक बार क्वेश्चन होमवक वाला देखो बोर्ट पर लिखे हैं आईए इसको समझ ल बांते हैं कि हमारे बहुत सारे बच्चों को chemistry का नहीं आता मैं करताथ छोड़ दिये chemistry का नहीं आता चलिए देखो यह है ना बेंजीन का वास्पस आप इतना मतलब यह जो value दी है वो value किसकी दी है P0 की value आपके पास है 0.850 जिसमें 0.5 ग्राम अवास्पसील विले को इतना बेंजीन में खोला गया मतलब आपसे कह रहा है अवास्पसील अवास्पसील कौन विले की मात्रा की मात्रा कितना 0.5 ग्राम उसके बाद क्या बोला विलेन का वास्पदाब इतना है तो अब क्या लिखे है भई विलेन का वास्पदाब जिसको P.S. से दिखाते कितना है भई 0.845 अब एक कुछ देर पहले एक फॉर्मूला हम लोग देखे थे आपेच्छिक घनत तो आपेच्छिक जो घनत्व का आपेच्छिक जो वास्पदाब हो जाएगा जिसको अभी आप कुछ देर पहले बोर्ट पे बता रहे थे जिसको डेल्टा पी से दिखाते हैं तो क्या था भई पी नॉट माइनस पी एस पी नॉट माइनस पी एस पी नॉट की वैलू 0.850 माइनस 0.845 इसको घटाईए 0.005 बार कैसे आया अरे 0.850 मेंसे 0.845 ये इसको हासल दिया 10, 10 मेंसे 5 गया 5 4 मेंसे 4 गया 0 8 मेंसे 8 गया 0 ये आई वैलू ये था तरीका कैसे आया समझने के लिए हम क्या देखते कि हम लोग के पास दो चीजी है एक क्या है बेंजीन तो हम माल लेते ही एक बर्तन है इस बर्तन में जो विलायक है कौन भाई विलायक कौन बेंजीन जिसका फॉर्मला है C6S6 और दूसरा है कोई विले पदार उसका नाम नहीं दिया बस बोल दिया आपसे क्या और वास्पसील विले है अगर आपको numerical समझ में आया हो आएगा तो आप बस एक लैं में कहीएगा yes sir clear है हम आपकी बातों को समझ जाएगे कि हमारे बच्चों को numerical बहुत अच्छे से आ रहा है फिर हम से क्या कह रहा है फिर हम से कह रहा है कि यहाँ पे आपको क्या बतानी है इस Wilian में औ-वास्प सिल विले का अडुभार मतलब आपको बताना है अडुभार किसका अडुभार विले का तो इसको क्या करिये? questionable मार्ग कर दीए अब कोई है कैसा फॉर्मुला बदाजी जो अडुभार का है तो कुछ देर पहले formula बता रहेते हैं यह वाला कि wa p not p ma by delta p into w by mb अब इसी को लगा दीजे formula रखें आपर क्या हो गया wa equal to p not into ma into wb upon delta p into mb अब question के according हमें क्या रखना है जहां जिसके जो मान है उस मान को यहां रखना है तो अगर हम इसके मान की बात करें तो p not का मान देखिया आया था यह न पी नौट पी नौट पी नौट पी नौट पी नौट पी नौट यह कितना 0.850 ma ma आपका आया है यहां पी देखो यह न जीरो दस्मलो पाँच यह आपका ma है 0.5 अब wb wb बेंजीन है ना तो बेंजीन का निकालते तो c6 s6 था 12.72 और 6 यह आया 78 ग्राम यह आपका था क्या wb बेटा आपकोसिस करेगा अडू भार निकाल लीजेगा जैसा कि सुर्जीत का कहना था सर एक से 30 तक आप लिखवा दीजे तो आप उमीद करतें कि मेरे द्वारा बताएगी बात आपको सुमन में आयोगी और मेरा सुर्जीत जो है वो अच्छे से अपना होमक किया हुआ क्या सुर्जीत बेटा अगर आपको नहीं आया है 205 और MB MB का मान देखो निखा था ना 49 नहीं लिखे क्या यह ना 49 ग्राम बेंजीन में खोला गया मल्बंब MB की वैलू कितनी होगी 39 अब क्या करेंते है दसमलो तीन इस्थान पे दसमलो तीन इस्थान पे तो दसमलो को दसमलो कैंसिल कर लीजे तो रुपर आया 850 गुड़े 0.5 49 से कम 49, 49 दुना 78 तो गुड़े 2 और नीचे से बचा 5 गुड़े 1, मतलब 5 अब क्या करिए? 2 का पहाड़ा 5 बार पढ़ दीजे, 2 पाचे 10 तो वो खतम हो गया तो आया 850 बटे 5 अब इसको भाग कर दीजे 850 में 5 का भाग करना है तो 5 एक कम 5 8 में से 5 गया 3 5 आया 5 साते 35 0 का 0 आगया मतलब ये आगया कितना? 170 ग्राम ये हो गया हमारा आंसर बदाए क्या ये बासमन मैं? इसको जल्दी से नोट कर लीजे जितनी जल्दी नोट करेंगे उतना जल्दी क्लियर होगा और हम लोग उतना ही आगे और उतनी ही अच्छी तरीके से आगे चलेंगे अगर मेरे बच्चों को मेरे द्वारा बताएगे इनो मेरी कल में कोई प्रावलम होगा तो बताईएगा जैसा कि आप लोग का कमेंट था कि सर लिखने में बहुत ज़्यादा टाइम आप जाता है आपका कोशिस कीजिए पीडियाप से पढ़ाईए तो पेटा आज हम आपकी बातों को ध्यान में रखकर आज पीडियाप से पढ़ाने वाले हैं अगर आपको लगे कि सर पीडियाप से ज़्यादा अच्छा आप जो लिख के समझा रहे थे उसमें आ रहे तो आप बताईएगा हम वैसे ही पढ़ाएंगे अगर आपको लगे कि सर पीडियाप से ज़्यादा अच्छा लग रहे है तो हम पीडियाप से पढ़ाएंगे क्योंकि ये batch आपका है, 0-0 और जैसा आप हम बोलेंगे वैसा आपको करना होगा, और जैसा आप बोलिएगा बिल्कुल वैसा हम चलेंगे तो आईए, हम लोग बात करते हैं आगे जी, क्या पाया हम लोग की heading थी, क्या थी क्वथनान का उन्नेयन उमीद करते हैं कि मेरे बच्चों को साफ साफ दिखाई दे रहा होगा अगर किसी को नहीं दिखेगा तो आप मुझे comment करिएगा हम next time से थोड़ा सा और इसको अच्छा लेकर आएगे वैसे ऐसा हो तक के जितने बच्चे उनका test 45 मिनट का होगा और class 11 से 12 तक के जितने बच्चे उनका test 60 मिनट का होगा और जो भी बच्चा इस test में rank 1 से 4 के बीच में आता है उसे unacademy का subscription बिल्कुल free में मिलेगा तो जितने भी student इस video को देख रहे है description में मैंने सभी class का link दिया उस class पर जाना है जैसे ही जाओगे वहाँ पर enroll now का option आएगा उस पर click करोगे अगर वहाँ पर आप से invite code माँगेगा तो आप सुभम UP10 इस code को जैसे डालोगे आप इस scholarship test में बिल्कुल free में इंडॉल कर सकते हो तो जितने भी student इस वीडियो को देख रहे हैं अब भी जाकर इस scholarship test में इंडॉल कर लो किन्ना दिखे क्या है क्वाथनांग का union तो copy में चलिए heading मना लीजे और लिखना चालू हो जाईए मुझे पता है कि हमारे बहुत सारे बच्चे मेरे साथ साथ notes बता रहे अब कुछ ऐसे भी खलीफा है खलीफा उनको कहते हैं जो सोचते हैं उनको सब कुछ आता है लेकिन जब पूछेंगे तो कुछ नहीं आता तो वो लोग notes नहीं बना रहे तो बटा खलीफाओ जल्दी से notes बनाओ और notes बनाओगे तो अभी पढ़ पाओगे, वना नेट नहीं रहेगा, तो क्या पढ़ हो गए हाँ, हैडिंग मना ये, क्वाथनांक का उन्नेयन, लिखे पीटा, क्वाथनांक वताप है, जिस पर वास्पदाप का मान, वायूमंडली दाप के बराबर हो जाता है, पतलब, वास्पदाप का मान, वायूमंडली दाप के क्या हो जाता है, बराबर हो जाता है, और किसी विलियन का क्वथनांक, शुद्ध विलायक के क्वथनांक से अधिक होता है, ध्यान दीजेगा, विलियन का क्वथनांक, विलायक के क्वथनांक से अधिक क्यों होता है, क्य तो अगर हम इसमें दो components रखेंगे, तो मात्रा बढ़ेगी न, तो ये मात्रा क्यों बढ़ी, क्योंकि उसमें विले घुल गया, तो क्वथनांग का उन्यन यही से समझेगा, कि क्वथनांग का उन्यन जो होता है, उसमें विलेन के मात्रा अधिक होगी किस से, विलायक से, ओक आई एक बार फिसे समझते हैं कौथनांग वत आप है जिस पर वास्बदाप का मान वायुमंडली दाप के बराबर हो जाता है किसी विलियन का कौथनांग शुद्ध विलायक के कौथनांग से अधिक होता है ये कौशन आया था 2016 का कि विलियन का कौथनांग विलायक शे अधिक क्यों होता है ऐसा कुछ सवाल मन में आपके आया होगा इसलिए एक्जामन ने 2016 के पेपर में ये कौशन दिया था कि आखिर क्यों होता है तो क्योंकि विले और विलायक आकर्षर के कारण संगुणन से कौथनांग में क्या हो जाती है वृद्धी हो जाती है इनके कहने का मतलब ये है कि विलेयन दो चीजों का मिस्टर है विले और विलायक तो विले का भी कुछ कौथनांग होगा विलायक का भी कुछ कौथनांग होगा मालो हम विलायक का कौथनांग 78 रख रहे हैं और विले का क्वथनांग हम रखे 22 तो अब इन दोनों को जोड़ेंगे बैटा तभी न विलेन होगा 100 डिग्री का तो ये 100 और ये 78 तो कौन बड़ा अरे सीधी सी बार 100 बड़ा तो विलेन का क्वथनांग हमिसा विलायक से अधिक होगा उसी को कहेंगे क्वथनांग का उन्या अगर ये बास समझ में आई हो तो आई एक छोटा सा मान लेके चलते हैं ये मान आपको ज़्यादा अच्छा लगेगा दिखे माना आप चाहो तो नोट करके भी लिख सकते हो माना करके रिखो कि तुझ ज़्यादा अच्छा है नोट करके या माना करके माना शुद्ध विलायक का क्वथनांग अब क्वथनांग को टेंपरेशर कहते हैं और इसको बॉयलिंग करते हैं इसलिए टीबी बी का मतलब क्या है बॉयलिंग ठिक और विलियन का क्वथनांग capital T क्वथनांग मतलब temperature temperature का मतलब खौलना तो वो हो गया क्या capital T और अगर हम विलायक की बात थे तो T भी से नोट कर दिये तो अगर कोई आप से पूछे क्वथनांग का उन्नेयन बताईए तो बेटा एक छोटा सा formula फिट से नोट करीजे और बच्चो formula हमेशा chart paper पर नोट करिए जैसा कि कुछ बच्चों ने अपने chart paper मुझे भेजे ये बात मुझे बहुत अच्छी लगी कि हमारे बच्चे हमारे द्वारा दिये गए चीजों को follow up कर रहे और जो बच्चे नहीं कर रहे बटा अभी समय है जब की दिसंबर में paper होगा तो क्या करोगे क्या है कौथनां के onion का formula हो गया delta tb वराबर t-tb अब याद रखे ये delta tb है ये सुद्ध विलायक है और ये tb हो गया ओके अतब विलेन के क्वथनांग वह विलायक के क्वथनांग का अंतर क्वथनांग उन्नेयन कहलाता है अगर कोई आप से पूछे कि क्वथनांग उन्नेयन किसे कहती है तो बस एक लाइन मेंसर दीजेगा क्या विलेन के क्वथनांग और विलायक के क्वथनांग का जो अंतर होता है विलियन के क्वथनांग को T और विलायक के क्वथनांग को TB इन दोलों के अंतर को ही डेलिटा TB कहते हैं जिसको क्वथनांग का उन्नेयन कहा जाता है इसको नोट कर लीजे तो हम ग्राफ बताएंगे और ये ग्राफ बहुत इंपोर्टेंट है अगर ये तीन नम्बर में आता है अगर मेरे प्यारे बच्छो अगर ग्राफ आप बनाएंगे तो एक्जामनर आपके मार्क्स नहीं काटеंगे तीन मैसे तीन मार्क्स तुरन देंगे और अगर आप graph नहीं बनाएंगे numerical नहीं करेंगे तो examiner समझेगा कि बच्चे को कुछ नहीं आ रहा है अगर आप graph बनाएंगे numerical करेंगे तो examiner सुझेगा बच्चा बहुत अच्छा कर रहा है तो आपकी जो छोटी मोटी गलती होगी उसको भी हटा देगा और नहीं तो काट देगा ठीक है तो heading मनाएंगे graph एक छोटी सी heading मनाएगे graph graph देखिए आप देख सकते हैं साफ साफ बहुत अच्छा graph है ये graph ऐसे दो ही बारा है एक 2012 और 2014 हो सकता है इस बार भी आज़े आप चाहो तो heading करके ऐसे देदो अचाहे तो graph निरूपड करके heading देदो graph निरूपड क्या बिटा वास्पदाब अवनमन वास्पदाब के अवनमन को peanut से कहते अब क्वथनांग उन्यन क्वथनांग के उन्यन को delta TV से कहते में क्या संबंध होता है हम लोग बात करते हैं कि graph में दो अच होते हैं एक होता है x अच एक होता है y अच जब x अच की बात करते हैं तो x अच पे हम किसको रखते हैं? क्वथनांग के उन्यन को और y अच पे किसको रखते हैं? वास्पदाब अवनमन को चेक है? वास्पदाब अगर विलियन का ले ले तो ps और विलायक का ले ले तो p0 तो हमने क्या पाया? कि जब capital T था मतलब विलायक तो आया b पे जब capital T b था तो आया c पे और यहाँ पे विलायक था तो आया a पे मतलब एक त्रिभूज बनके आ रहा है a, b, c देखिए नहीं? मतलब graph के अनुसार क्या पाया graph के नुसार delta a, b, c या तो त्रिभूज a, b, c पढ़ेंगे तो ज़्यादा अच्छा है त्रिभूज a, b, c में जो त्रिभूज a, c, b का code होगा यह वाला यहीं होगा 45 degree क्योंकि यहाँ की बात करेंगे तो यहाँ 90 degree का code आएगा तो 10, 45 degree की जो value हो जाएगी वो हो जाएगी delta p बटे delta t, b क्यों? क्योंकि हम लोग जानते हैं math की student है 10 का मान होता है لمb बटे आधार तो इसमें لمb क्या है भाई? साफ साफ देखने को मिलना है कि इसमें जो لمb है वो delta t, b, a, b देखो नहीं आपे? इसको मैंसे भी लिख सकते a, b, b, c a, b की जगा हो गया delta p और b, c की जगा हो गया delta t, b तो formula हो गया 10, 45 degree बराबर delta p upon delta t अब हम लोग क्या जानते? हम लोग जानते हैं कि 10, 45 degree मतलब 45 degree का मान होता है 1 क्योंकि मेरे बच्चे त्रिकोर्ण मिती पढ़े हैं और त्रिकोर्ण मिती में उनको पता है किसका मान हो गया कितना? एक तो एक बराबर delta p बटे delta t भी एक बटा एक कर दो, तिर्चे गुडा कर दो तो क्या हो गया? दोनों मान आपस में हो जाएंगे बराबर मतलब वास्पदाब अवनमन किसके बराबर होगा? कौथनांग उन्यन में तो यहां से यह कहा जाता है कि अगर वास्पदाब अवनमन होगा तो कौथनांग अवन्यन भी होगा अगर कौथनाग उन्यन होगा तो वास्वधाब भी अपनमर होगा मलब दोनों की value होगी बराबर अगर यह आपको graph समझ में आया हो तो बस एक line में लिखेगा सर्फ clear है graph numerical समझ में आया हो तो लिखेगा एक line में सर्फ clear है numerical हमारे द्वारा बताएगी अगर जानकारी आपको अच्छे लगे तो वीडियो को जरूर लाइक करिएगा ठीक है एक बार समझ लीजिए समझने के बाद उसको लिख लीजिए और उसके बाद हम आगे चलेगे उमीद करते इतनी चीजे आपको बहुत अच्छे से आई होंगी अगर कभी कभी नहीं समझ मैं न तो वीडियो को एक दो बार पीछे करके खीश के जरूर देखा करिए जिन बच्चों को वीडियो न समझ मैं वो क्या करेंगे एक से दो बार देखेंगे तो 100% उनको आ जाएगा ये गारंटी है मेरी ठीक है? चलिए एक छोड़ा सा नोट लिखें बिटा देखें नोट आपसे क्या कह रहा है? थोड़ा हलका चल रहा है? सही है नोट कि उप्रोक्त ग्राफी नीरूपर से इसपस्ट होता है कि वास्पदाप उन्ययन और क्वथनांग उन्ययन बराबर होते हैं मतलब डेल्टा पी बराबर डेल्टा टी भी हो ये चीज हम ग्राफ देखकर समझ गए और मेरे बच्चे ग्राफ बहुत अच्छे से बना लेंगे अगर एक्जाम में ग्राफ बनाएंगे तो मांक सापको बहुत अच्छे मिलेगे तो क्या पाया नोट कि उप्रोक्त ग्राफिनी रूपर से स्पस्ट होता है कि वास्पदाप अवनमन क्वथनांग उन्ययन के क्या होता है बराबर होता है ओके चलिए अब जैसा कि हम बात करेंगे अडुभार की गड़ना की तो यह इंपॉर्टेंट है और आपको बता दे कि इससे देखें बचों अगर हम बात करें इसकी तो 2016-2018 में यह कॉशन आया है अब जैसा कि आप जानते हैं सर्फ 2021 में तो पेपर ही नहीं हुआ अगर पेपर हुआ होता तो उसमें भी आता यह 16-18 में आया हुए कॉशन इससे तो यह इंपॉर्टेंट है क्या है कॉथनांग उन्नेयन के लिए विले के अडुभार की करना किजे जिस प्रकार अवनमन में हम लोग किये थे उसी प्रकार हम लोग को यहां इसमें भी करना है तो क्या पाया कि किसी विलेन का कॉथनांग उन्नेयन मोललता के समानुपाती होता है ओ ओ मोललता आ गई अब मोललता का फॉर्मूला हम लोग पढ़े है क्या पाया कि किसी विलेन का कॉथनांग उन्नेयन मोललता के समानुपाती होता है अब कुथनांक उन्यन को हम लोग पहले ही देखे थे किसको डेल्टा टीवी से दिखाते तो डेल्टा टीवी बराबर क्या? बराबर ने के इस प्रपोर्शनल मोललता इसको कहते हैं इज्य प्रपोर्शनल और आप जानते हैं कि जब यह हटता है तो आजाते एक नेतांक तो क्या आठा? डेल्टा टीवी बराबर के बी यही हमारा नेतांक है तो फॉर्मूला हो गया डेल्टा टीवी बराबर के बी गुडे मोललता अब पिछली क्लास में हम लोग मोललता और नारमलता और मोललता और मोलन्स वगेरा पड़े तो अभी फिलाल मोललता की बात करें देखिए हम लोग क्या पारें? यहाँ पे मोललता मोललता का फॉर्मूला था मोललता बराबर विले के मोलो की संख्या बटे विलायक का भार अब विलायक का भार आपको होना चाहिए केजी में विलायक का भार किसमे होना चाहिए? केजी में विले के मोलो की संख्या तो आपको याद कराए थे कि विले के मोलो की संख्या का एक छोटा सा फॉर्मूला था small n बराबर w by mw अगर हम बात खरेंगे इस विलेंड में तो दो चीज़े होंगी विलेंड विलायक तो यहीं से निकाल लीजे अगर हम इसको a माल ले यह हो गया हमारा विलेंड और इसमें एक और चीज़ होगा जैसे जल इसको विलायक माल ले तो वो w b और m b इसको पूरा m में ही रांदू ज्यादा अच्छा लगेगा तब फॉर्मुला बनेगा डेल्टा टीबी बराबर kb इंटू m a by wa इंटू 1000 बटा m b तो फॉर्मुला यहां बन गया हमारा किसके लिए अडुभार के लिए क्या होगे बिटा w a बराबर kb इंटू m a by डेल्टा टीबी गुले 1000 बटे m b जल्दी से अपने चार्ट पिपर में या जो लूग नुमेरिकल की कॉपी बनाए है वहाँ पे इसको नोट कर लिजे अगर आप नोट कर लिजेंगे तो बहुत ही अच्छा होगा और और एक्जाम परपस से ये बहुत most important है कई बारा है ठीक है अब सवाल ही होता है सर इसको कहते क्या क्या है तो आईए हम लोग बात कर रहें कुछ के तो देखिए अभी जो हम निकाले हैं उस मान को कहते हैं क्या केवी केवी इसको कहते मोलल उन्यन इस्थिरांग क्या एल्बो इसको पे ये एक ही बारा है था 2011 में उसके बाद नहीं पूछा है लेकिन फिर भी थोड़ा सा याद करने में क्या जाता है याद कर लेते हैं तो क्या हो गया केवी मोलल उन्यन इस्थिरांग एल्बो इसकोपिक एक छोड़ा सा नोट क्या है कि यदि किसी विल्यन की मोललता इकाई होती है तो उस विल्यन का क्वथनांग उन्यन मोलल इस्थिरांग कहलाता है ध्यान दीजेगा क्वश्चन ऐसे भी बन सकता है कि मोलल उन्यन इस्थिरांग किसे कहते तो मोलल उन्यन इस्थिरांग किसे कहते हैं कि यदि किसी विलियन की मोललता इकाई होती है तो उस विलियन का क्वथनांग उन्यर मोलल उन्यर इस्थिरांग कहलाता है या नुमेरिकल्स कि मोलल उन्यर इस्थिरांग की गढणा वास्पन एंथेल्पी से निम्ने प्रकार की जाती कॉशन बन सकता है कि मोलल उन्यन इस्थिराग की गढ़ना वास्पन एंथेलपी से बताईए तो वास्पन एंथेलपी से कैसे करेंगे ये जानने के लिए सबसे पहले इसको करिए कॉपी कॉपी करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा और हम लोग बहुत अच्छे से कर सकेंगे ठीक है देखी बिटा एकदम साफ साफ दीख रहा होगा आपको क्या पाएं मोलल उन्यन इस्थिरांग की गड़ना वास्पन एंथेल्पी अब फॉर्मूला हमें याद रखना होगा क्योंकि हम लोग से कभी निगमन नहीं पूछा है सिर्फ हम से पूछा है फॉर्मूला तो चार्ट पेपर में एक फॉर्मूला और नूट कर लो कम से कम 30-35 फॉर्मूले हम आपको बता दिये अब यह है कि आपको याद कितना होता है तो यहाँ पर सबसे पहले कैपिटल M कैपिटल M कोयते है विलायक का अडुभार R गैस इस्थिरांग या गैस नेतान R का मान तो आपको यादी होना चाहिए चले एक छोटा सा होमग दे रहे हैं आप लोग बताईएगा क्या R का मान बताईए ठीक है R का मान आप बताईए तो R गैस इस्थिरांग TB विलायक का कथना और Δेल्टा HB वास्पन की एंथेल्पी V फॉर होता है वैपर देखेंगे इस V का मतलब होता है वैपर और वैपर को हम लोग हिंदी में समझते हैं क्या वास्प तो H फॉर हो गया हीट तो वास्पन की एंथेल्पी और आपका एक छोटा सा होमवर्ख है कि आपको R का मान बताना है हम देखते हमारे कितने बच्चे R का मान बता पाते हैं वैसे तो होमवर्ख हमारे लगभग काफी बच्चे कर रहे है लेकिन कुछ ऐसे भी है जो कंजूशी दिखा रहे है अब मान लो ये बरतन है इस बरतन में हम क्या रख दिये जल रख दिये कितना रख दिये 100 ग्राम रख दिये जल हमेशा क्या होता है विलायक होता है नलायक का छोटा भाई है विलायक और 5 ग्राम विले नाम नहीं बता है सिब कह दिया है कि विले जो है ये विले पाँच गराम है आगे रिखें कौथनांक में इतने की वृद्धी हो गई कितना 0.49K मतलब आपको डेल्टा टीबी का मान दे दिया कितना 0.49K कि ये मतलब कैल्विन अगर एक्जाम में Celsius दिया होता तो पहले उसको कैल्विन में चेंज करते इस फॉर्मुले से जितना भी Celsius होता उसमें 273 जोड दे दे लेकिन हमसे तो कैल्विन दे दिया तो जोडने की ज़रूरत ही नहीं है जल की मात्रा साफ साफ का 100 ग्राम विले की मात्रा 5 ग्राम केवी के भी हम लोग को याद हो गया ये कि 0.52 कैल्विन किग्रा प्रती मोल 0.52 कैल्विन किग्रा प्रती मोल तो ये हो गया फॉर्मुला फॉर्मुला की बात करें तो अभी कुछ देर पहले हम फॉर्मुला निखाये थे आपको याद होगा क्या बच्चा क्या फॉर्मूला था देखिए ये डबलू ए बराबर के बी इक्वल टू में बाई डेल्टा टी बी इंटू थाउजन बाई एम बी के बी का मान पता चल गया इतना एमे का मान पांच ग्रम डेल्टा टी बी का मान जिरो दसमलो चार नो एक हजार तो एक हजार और एम बी जो है सो ग्रम अब क्या करते हैं कैल्कुलेशन कैल्कुलेशन में क्या करते हैं इस जिरो से इस जिरो को काट लेते हैं पांच का गुड़ा इसमें कर देते, तो हो गया कितना? पचास. ये दसमलों से ये दसमलों हटा लेते, तो कितना हो गया? बावन. और नीचे कितना हो गया? उन्चास. अब 52 का 50 में कर देते हैं गुड़ा तो आ गया 2600 बटे 49 और जब कैलकुलेटर या मुबाइल की साहिता से 2600 बटे 49 किये तो मान आ गया आपका 53.06 ग्राम अगर ये numerical समझ में आया है तो एक numerical हम दे देते हैं आपको होम वर्क अब कोगे सर नुमेरिकल आपको वर्क बहुत देते हैं बेटा इसलिए देते हैं कि ये आपको एक्जाम में हेल्प करेंगे MCQ आएगा तो सिर्फ थियोरी नहीं आएगा अरे बच्चो थियोरी के साथ numerical भी आएगा तो एक अव वास्पसील विले के जली विलेन में होम अख लिखे एक अव वास्पसील विले के जली विलेन जिसमें विले की मात्रा पांच ग्राम एक हजार ग्राम देखें वहाँ सौत है यहाँ एक हजार करणी खुली है तो यह विलेन के 373.4 केल्विन पर उबलता रहता है तो विले के अडुभार की गड़ना कीजिए यदि वास्पन की एंथेल्पी आपको 40.6 केल्विन जूल प्रती मोल है इतनी चीजे आपको given है इतने से ही आपको answer बताना है इस बार हम answer का hint नहीं देंगे क्योंकि जैसे ही answer का hint दे रहे बच्चे तुरंट टाइप करे answer मेरा आगया answer मेरा आगया बिना numerical solve दिए और numerical solve आपको करना है तो बच्चो अगर आज का मेरा आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा हो तो उसे प्लीज लाइक करिएगा अपने दोस्तों में शेर करिएगा जो बच्चे 12 उपी में पढ़ रहे हैं या नहीं पढ़े हैं वो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे आपके उपर पहला नोटिफिकेशन आएगा और आपकी क ज़्यादा से ज़्यादा पड़ चुके हैं दो तीन वीडियो में इसको भी खतम कर देंगे और फिर MCQ कराएंगे कुछ बच्चों कहना है कि सर प्लीज MCQ कराएंगे तो बिल्कुल बेटा MCQ कराएंगे आज पर इतना ही थैंक्यू सो मच बबाए स्वस्त्र रहें मस्त्र के घर पे रहें